पूरी की पूरी मोदी जी की सरकार अपने मित्र अडानी को बचाने में लगी हुई है। लाखों करोड़ का घोटाला करने वाला अडानी है, जिसके खिलाफ मोदी जी कोई कार्रवाई नहीं करते। ये आतंकवादियों का काला धन है। लाखों करोड़ रुपए इस देश की जनता का डूब गया, लाखों करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ है। मोदी जी कितना भी प्रयत्न कर लें, कितना भी प्रयास कर लें, अडानी को बचा नहीं पाएंगे।
સુપ્રીમ કોર્ટમાં જાહેર હિતની અરજી થઈ. અદાણી ગ્રુપના શેર તૂટતા ઇન્વેસ્ટરને જે નુકસાન થયું હોય તે મામલે પીઆઈએલ કરવામાં આવી હતી. જે મામલે ગયા વખતે કેન્દ્ર સરકાર તરફથી કહેવામાં આવ્યું હતું કે સુપ્રીમ કોર્ટને એવું કેન્દ્ર સરકારે કહ્યું કે અમે તપાસ થાય તેના માટે કોર્ટને કમિટીના નામ આપીશું. અદાણી કેસ મામલે સુપ્રીમ કોર્ટે કેન્દ્ર સરકારની આ પ્રપોઝલને રિજેક્ટ કરી દીધી છે. હિન્ડનબર્ગ બાદ જે શેર તૂટ્યા હતા અદાણીના, તેમાં ઇન્વેસ્ટરના પક્ષમાં કેન્દ્ર સરકારે કહ્યું હતું કે અમે એક પેનલ બનાવીશું, જે મામલે સુપ્રીમ કોર્ટે ના પાડી દીધી છે કેન્દ્ર સરકારને. સુપ્રીમ કોર્ટનું કહેવું છે કે આ મામલે ટ્રાન્સપરન્સી હોવી જોઈએ. સુપ્રીમ કોર્ટનો પક્ષ એવો હતો કે જે નામની કેન્દ્ર સરકાર દ્વારા સુઝાવ આપવામાં આવે તો તેણે નાણાકીય લાભ પણ થઈ શકે છે. સમગ્ર મામલે આમ આદમી પાર્ટીના નેતા સંજય સિંહ દ્વારા પ્રતિક્રિયા આપવામાં આવી હતી. સાંભળીએ સંજય સિંહને.
Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश महोदय ने अडानी के लाखों करोड़ के घोटाले पर जिस प्रकार की टिप्पणी की है, वो मोदी सरकार के ऊपर एक जोरदार तमाचा है। दरअसल मोदी सरकार अडानी के मामले में बंद लिफाफे में जानकारी देना चाहती थी। मुख्य न्यायाधीश महोदय ने कहा, हम पारदर्शिता चाहते हैं, जानकारी पूरे देश के सामने आनी चाहिए। लाखों करोड़ रुपए इस देश की जनता का डूब गया, लाखों करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ है। छह फर्जी कंपनियां अकेले मॉरिशस में एक पते पर खोलकर बयालीस हजार करोड़ रुपए अडानी की कंपनी में आया है। यह किसका पैसा है? यह आतंकवादियों का काला धन है या नरेंद्र मोदी जी के मित्रों का है, उनके मंत्रियों या अधिकारियों का है? यह कैसे पता चलेगा? अगर मोदी जी की सरकार, उनकी CBI, SEBI, ED, income tax department, अगर सारे के सारे डिपार्टमेंट खामोश हैं, चुप हैं, कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, तो कैसे इस बात का पता चलेगा? मैं हृदय से आभारी हूं सुप्रीम कोर्ट का, माननीय सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का, कि कम से कम इस वक्त में जब पूरी की पूरी मोदी जी की सरकार अपने मित्र अडानी को बचाने में लगी हुई है, वो उनके घोटालों की जांच कराने पर अड़े हुए हैं। मैं समझता हूं देर सवेर पूरा सच देश के सामने आएगा और मोदी जी कितना भी प्रयत्न कर लें, कितना भी प्रयास कर लें, अडानी को बचा नहीं पाएंगे। अडानी ने इस देश की जनता के साथ धोखेबाजी की है। लाखों करोड़ का काला धन उसके भाई और उन्होंने मिलकर, अडानी और उसके भाई ने मिलकर विदेशों से हिंदुस्तान की अपनी कंपनी में लगाया है। इसकी जांच कौन करेगा? कैसे होगी इसकी जांच? दिन रात आप को चिंता सिर्फ विपक्ष के नेताओं का गर्दन दबाने की रहती है। कभी मनीष सिसोदिया पे छापे, कभी किसी पे छापे, कभी किसी पे छापे। एक तरफ लाखों करोड़ का घोटाला करने वाला अडानी है जिसके खिलाफ मोदी जी कोई कार्रवाई नहीं करते। एक तरफ लाखों बच्चों का भविष्य बनाने वाले मनीष सिसोदिया हैं जिनके ऊपर रोज सीबीआई के छापे पड़ते हैं।